विल्कम तो रजातिख वेब गाईस पीपल वालेट के बारे में आप लोगों ने जरूर शुन रखा होगा गाईस इस पे औरलेटी मैंने कई सारी वीडियो बना राकी है पहली मैंने वीडियो बनाई है कि आपको पीपल वालेट किस तरीके से शेट अप करना है इस people wallet में क्या कर सकते हैं इसका use क्या है दूसरी वीडियो मैंने बनाई है कि people wallet में top up आप किस तरीके सकते हैं या अगर आपके पास UAE में bank account नहीं है तो आपको people wallet में recharge किस तरीके से कर सकते हैं आज कि इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप आपका people wallet debit card के थुरू किस त देख रहे हैं उन लोगों के लिए बता दू कि people एक ऐसा application है जिसको यूज करके आप यूज से अपनी country free में पैसे भेज सकते हैं जी हां आप बिल्कुल correct सुन रहे हैं कि आप यूज से आपके country free में पैसे भेज सकते हैं इसके rate भी काफी अच्छे है एक्सचेंज रेट से और क्या चाहिए तो guys people एक बहुत अच्छा application है जिसको मैं personally use करता हूं और मैं recommend करता हूं कि आप लोग भी इसको use कर सकते हैं इसकी download link मेरे description box में या pinned comment से आप ले सकते हैं और वहां से easily इस आप को download करके use कर सकते हैं चलो आपको लेके छलता हूं मैं अपने mobile screen पे और आपको बताता हूं कि people wallet को debit card के थुरू किस तरीके से recharge करेंगे guys हमारे mobile screen पे people का application आप देख रहे हैं simply हम यहां से click करके इसको on कर लेंगे यहां पर देख सकते हैं कि हमारे PayPal wallet में 72 दरहम है यानि मैं काफी जाधा use करता हूं मुझे personally मैं बताता हूं कि मुझे यह application काफी जाधा पसंद है क्योंकि इसमें कोई charges नहीं लगते तो मैं simply यहां पर click करके top up पर click कर लेता हूं जैसे मैंने top up पर click के यहां पर देखिए तीन options है cash top up debit card and bank transfer तो मैं आपको bank transfer कभी भी ना करें cash top up मैंने आपको बता रखा है और वीडियो बना रखे तो आप देख सकते हैं आज हम debit card बताने वाले हैं तो simply हमने debit card पर click कर दिया लेकिन यहां पर देखिए debit card में minimum आप 20 द्रम ही recharge कर सकते हैं इससे कम जो है top up नहीं कर सकते हैं simply 20 द्रम लिखा हुआ अगर आप ज़्यादा कुछ चाहते हैं तो keyword से ज़्यादा लिख सकते लेकिन आप 20 द्रम ही लिखा छोड़ते हैं simply यहां पर card का number है आप card का number लिख दीजे गाइस card की सारी information फिल करने के बाद यहां पर देखिए options दे रखा है save card कर आप future में card save करना चाहते हैं तो यहां से save करके भी रख सकते हैं ताकि आप future में use करें और यहां से आप बंद भी कर सकते हैं simply हम इसको save करके रखना चाहते हैं और यहां पर top up पे क्लिक कर देते हैं जैसे हमने top up पे क्लिक किया यहां पर देखिए थोड़ा सा processing चल रहा है थोड़ा processing होने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि ADCP bank की तरफ से मुझे जो है सारी message आ गया भी यहां पर OTP मांग रहा है कि मैं यहां पर अपना OTP डालूं तो simply यहां पर हम जो है अपना bank का OTP हमारे register mobile नंबर आई होगी हम उसको डाल देते हैं आई simply हम यहां पर अपना OTP डाल दिया OTP डालने के बाद simply हम यहां पर सब्मिट पर क्लिक करेंगे पिट पर क्लिक करने के बाद जैसा कि आपने देखा कि हमारा जो है और टॉप रिचार्ज हो गया है debit card के तुरू और मुझे message भी आ गया है हम इसको क्लोज कर लेते हैं क्लोज करने के बाद हम यहां पर देखेंगे कि थोड़ी ही देर में हमारा सेविंटी टू जो है 92 में कनवर्ट हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर हमको पीपल के तरफ से confirmation message भी आ गया मेरा account 72 से 92 हो गया है तो गाइस आपने से देखा कि कितनी ही आसानी से मैंने टॉप अप किया है और विदिन सेकेंड यह टॉप हमारे account में reflect हो गया तो अगर आपके पास कोई bank account है bank account के थुरू अपना people wallet को टॉप अप करना चाहते हैं तो यह बहुत ही ज़्यादा आसान है आप इसको टॉप अप कर सकते हैं गाइस मुझे उम्मीद है कि वीडियो में बताई गए information आपको जरूर पसंदाई होगी अगर आपको कोई सवाल है कोई query है और आप किसी भी as a topic वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप हमें comment section में mention करें मैं कोशिश करूँगा कि मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूँ मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई